गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई भूब आप अच्छे होंगी आपका दिन मंगल में हो और इसी मंगल में शुरुआते हैं तो आप देख सकते हैं कि प्रशाद लग रहा है और हमारे प्रशाद पूजा करने से दा महुत प्रशाद बाटनी का होता है तो अपने हम गली महलों में अपने आज प्रशाद बाटते हैं सुबह उड़ती हैं तो हम परस से पहले काम यही करते हैं प्रशाद में देना चाहिए अपने आज प्रशाद हम बाटते हैं उनके यहां से भी हमारी घर आता है और हमारे यहां से भी उनके घर जाता है तो प्रे तो अब देख सकते हैं तो प्रेंस कहते हैं अब दिख सकते हैं Pryshad हमारे ज़ने कम से कम 10 घर हैं 10-12 घर होंगे तो वहां मैंने सारी पुजा समगरी लगा दी है आप देख सकते हैं इसमें मिठाई है अम्रूद है फल है और रात में जो मैंने फलहार बनाया था तो आपने फलहार भी इसमें डाल दिया है तो ऐसे ही प्रशाद हमारे यहां लगाते हैं और जिनके घरों में हम देते हैं वा बन रहा है आलो मटर की सब्जी और पराठा तो मैं बना रही हूँ तो फ्रेंड्स आप दे सकते हैं मैंने आलो निकाल दी हैं और आलो चल के साफ कर रही हूँ और टमाटा भी निकाल दिया है मैंने यह मैं रही मटिया भी आ दे हैं तो गैस पर मैंने कहाई चाहादी कहाई को पुष्ट रहते हैं दो ही जग भी लग जाती करी के बार पूस्ट लेते हैं और अपना आम सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आज सब्जी में टमाटर आलो मटर सब्जी बन रही है तो यह नहीं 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 बना रही हैं तो यह इन्हों नहीं नहीं कहां कि रात का बहुत हैवी हो गया है तो फ्रेंड्स यहां पर यह भी आचुके किचर में देखते रहते कि मैं क्या बना रही हूं क्या कर रही हूं क्या नहीं कर रही हूं यह बैठे सांती से रह नहीं सकते तो यह आकर देख रहते कि कैसे क्या हो रहा है तो यह नहीं का बस सिंपल रोटी ही बनाना चावल मत ब तो फ्रेंड्स यहां आप देख सकते हैं मेरी मिक्सर फिर से खराब हो चुकी है लगता है मैंने कल स्विधा नमक पीस लिया था उसकी वज़े से खराब हो गया है तो फिर भीक्सर खराब होती है तो बहुत जा दिकत हो जाता है क्योंकि दो दिन का टाइम बरबाद हो जाता है बनने को दो बनवा के लिए कि आएंगे अब क्या कर सकते हैं तुन्होंने बुला कि ग्राइंड करने वाले में ग्राइंड कर लो जो में छोटा सा मेरा है तो यहां बब उससे भी ग्राइंड नहीं हुआ तो मैंने इसको हास से कट करके डाल दिया अब सबजी बनानी है लेट तो हो ही राय क्या कर सकते हैं तो सबजी में छोक लगाना शुरू कर दिया और टमाटर को मैंने चाकू से बारिक-बारिक काट लिया है और काट करके आलू और मटर रख दिये हलका सा उसमें ऐल डाल के धीमियाज करके यह हलके से पक जाए टमाटर डालने के बाद तो बगना बहुत मुश्क्र जाता है तो मैंने एक तरफ तरफ मैंने अपना आलू और मटर तो फ्रेंड जैसा कि आप देखे सबजी मैंने छोक लगा दिया ह टमाटर के साथ यह पक सकती नहीं है तो मैंने वैसी बॉल कर लिया था तो फ्रेंड जैसा कि आप देखे रोटी रोटी मैंने हाथ लगा दिया है सबसे पर रोटी गाय की बनती है तो गाय की रोटी बना के निकाल दोंगी उसके बाद अपने लोग को खाले के लिए रोटी बनाओंगी तो छोटी सी रोटी हमारी है वो गाय की है प्रफूंडी बनाओं खाले के लोटी को तो वोटी पारी हाङ दोताओ के रे ओ 공 putting service तो फेंड्स आप देख सकते हैं सबची में बनके तियार हो गई है एक तेम बड़े अबजी बनी होई है हमारी तो फेंड्स यहां मेरे बच्चा पाटी खाना खा रही है तो आप देख सकते हैं यह बड़े वाले हर्ष है और यह आदेत्य हर्ष फ्रेंड्स को हेलो बोल दो ठंड बहुत ज़्यादा है इसको ठंड बहुत ही जद लगती है आदेत्य पहले खाना पर फोकस करिये खाते वक्ति मुवाइल रही है क्या और यह अंशिका इनकी प्री बोर्ट की पढ़ाई होने वाली है एक्जाम होने वाला है तो यह अपने पढ़ाई की प्रिपेशन में लगी हुई है और यह मिस्टर जी डाट रहे हैं बच्चों को कि पहले खाने पर ध्यान दो तब खाना खाते सब मुवाइल चला रहे है वो डाट रहे है सबको और यह अंशिका के पढ़ाई भी देख रहे है कि तो क्या पढ़ रही है तो फ्रेंड्स यहां में आपको अपना मंदिर दिखा रही हूं कि मेरे मंदिर में आज कैसी पूझा हुई है कैसे मन्दि को पे सुझाया हुआ है तो यह मंदिर है आप मैं परनाम कर लीजिए हां चोड़ लीजिए यहां हम अल्ली मौनिंग ही पूझा करते हैं और यह बनेखुए है यह भ दुकान के लिए जा रहे हैं है जा रहे है आपimated वाले वेले ले लिया है में में मोवा हम दोब know कर दोब को एक है क्राइब्ल पहला है हर डोर वीजन डॉके क्लिशेवी हरा है के सुत जो कम हुआ है प्रशाद के लिए बाब हैं और प्रशाद हमारे हुए है अंटी जी पुजा जो उच्छस हो गया आपका, पुजा बढ़े असा हो गया आपका, रात ने ब्रत कब खोला आपने, बताईए, अब लोग 10 बते खोले हैं, अच्छा, चलिए, और देखें, मैं ममी भी आ गई है, प्रशाद लेके, हाँ, रादे रादे, आपको बोल लए ह हैं, गड़े, चойти्ल प्रशाद लेके आई हैं, यह में सिस्टर है, प्रशाद मेले घर के एकड़म पास में है, तो यह भी आपको हैलो बोलनी है, रादे रादे, रादे बोल रही है, तो मैंने ब्रत किया था, और यह में ममी है, प्रेंट्स मैं आपको आज का मौसम दिखा रही हूं कितना खतरनाक वाला मौसम है गाइस रात के नौ बज रहे हैं और ये बारिश देखिए भैंकर वाली बारिश हो रही है मेरे हजबन जी और मेरे बड़ा बाबु तो आ चुका है पर मेरे छोटा बच्चा भी नहीं आया है आधित मेरा भी नहीं आया है पतानी वो कैसे आएगा इंको भेशती हूं मैं थोड़े बाईश थम जाए तो मैं इंको भेशती हूं कि देखिए कि अग्तम खतरनाक मुस्पलादार धार बाईश हो रही है बहुत ही जाद तेज बाईश हो रही है अब बता ही से थंड पढ़ेगी या घटेगी बनावस में इतना थार थंड पढ़ रहा है जिन्में आप से क्या बताओं तो फैंड रात के बज रहे हैं और मेरे बाब में तक नहीं आए जाए है जाए है तो बाईश बहुत ही जाए तेज बाईश हो रही है तो बहुत ही जाए बाईश हो रही है तो बहुत ही जाए बाईश हो रही है तो मुझे समझने नहादा कि क्या करो कैसे करो क्या करो क्या बस में तोड़े दिल में आज आएंगे और बाकी लोग तो आई चुके हैं तो खाले में क्या वनेगा आज क्या खाएंगे पूरी और अच्छा देखिए वह थंडी लग रही है लोग दुपकिया हुए हैं तो फ्रेंड्स आज रात के डिलर में नमक अजवाएं के पूरी ही अजवाएं तो बन तो था दाल चाल बनाने का लेकि इन्हों ने कहा नहीं सिर्फ ठंड बुझादा है चाल मत बनाना और चाल हम नहीं खाएंगे तो बस रात के डिलर में पूरी बन रही है नमक ब्याएं की पूरी और सुबक थोड़ी बची हुई है टमाटर आलो मतर की व मेरे बड़े बड़े बेटे को चाय से पूरी बहुत पसंद है तो थोड़े से चाय बनाऊंगी मैं चाय पूरी अचार और सब्जी जो है वो है ही उसे में हजबन जी खा लेंगे तो बस आज यही दिनर मनेगा हमारा चाय और पूरी है प्रेंड्स मंत शौका था दाल चौर बनाने का में विला उसे में बहुत मतर के इसमें दाल चौर बड़े थलका खाना बन जाये लेकि ठान एक्सी जादा पढ़ रही है तो वही हजमें जीने बुला कि नहीं इसमें चावाद बिलकुए बच्चों की तब बच्चों की अच्छा से पूदी बहुत अच्छे सव रोख लेते हैं तो बस असनुने स्पंट एक पूडी मना रहे हिए तेक लो गहां हुआ है यह है यह इस हुआ है मैं बाबू ली आया है ली रेडिवीट रेडिवीट रसी वाली पकोडी जो पर साथे काफी अच्छी लगती है कुछ चटपटा बंद करा तो उसका खाने का तो उसको सुझा कि मैं क्या बाहर में क्या खाऊ अपना घर ली चलता हो सभी लोग खा लेंगे तो यह सब्जी आई है सब्जी क्या पकोडी बोलते हैं को अब क्या मलती है कि मुझसे पता तक हमारे यालं कमारी टु खायते हैं बार को काफी अच्छी लगती हैर रीने टीमन उस पकोड़ी बोलेंगे इस असफुण ये पकोड़ी वाले सद्जी है कि धार के मांको यह देखिए फ्रेंट्स एक देवी वाली पकोड़ी यह ऐसी दिखती है और यह खाने में बहुत जाँ साधिश लगती है बहुत ही जाँ साधिश लगती है तो मैं बच्चा ही ले आया और विगा वालता में कपड़ा बदल ने उपोल दिया कपड़ा बदल दिया होगा आप में पर से गरम कर लेती हुए एक बार और इतना गर्मा गर्मी अच्छी लेक्ता आते सकते में पोड़ी बन चुकी है और यह सची है और आएगा तो मैं इस वीडियो का यही पर एंड करती हूँ मिलते हैं कल एक अच्छी वीडियो साथ तब तक के लिए पाई हुआ है